Good morning students, class ninth के मैथ के इस लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चंस करेंगे। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, find the value of the polynomial five x minus four x square plus three at first x equal zero, second है एक्स इक्वल माइनस वन और थर्ड है एक्स इक्वल टू। पिछले लेक्चर में हम लोग value of polynomial at given points हम लोग पढ़े हुए थे। ये क्वेश्चन भी उसी टाइप का है। यहाँ पे एक पोलिनोमियल दे दिया है, हम लोग इसका सोल्यूशन देखते हैं। ठीक है, पहले मान लेंगे जो पोलिनोमियल हमारा दिया हुआ है इसको हम लोग पी एक्स मान लेंगे कि let p x equal five x minus four x square plus three ये दिया हुआ है। अब हमको फर्स्ट में निकालना है कि एट एक्स इक्वल जीरो इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे हम लोग पी जीरो निकाल देंगे। ठीक है, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे जीरो पुट कर देंगे। जो पोलिनोमियल दिया हुआ है इस पोलिनोमियल में भी जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ एक्स के प्लेस पे उसके जगह पे हम लोग जीरो रख देंगे। तो पी जीरो निकालेंगे तो फाइव मल्टीप्लाई एक्स है तो फाइव मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा। यहाँ पे माइनस फोर एक्स स्क्वायर है तो माइनस फोर इंटू जीरो का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस थ्री है। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो से क्या आएगा, जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है। फिर फोर से मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा और प्लस थ्री। अब इसको सोल्व करेंगे हम लोग तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे थ्री, पी जीरो का वैल्यू हो जाएगा थ्री। अब इसी तरह से सेकेंड क्वेश्चन इसका है at x equal minus one. अब माइनस वन पे इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या होगा ये बताना है। तो हम लोग यहाँ पे पी माइनस वन निकालेंगे। ठीक है, तो पी माइनस वन तो फाइव एक्स है तो ये हमारा हो जाएगा five into minus one, minus four x square है तो minus four into minus one का स्क्वायर, क्योंकि एक्स का वैल्यू माइनस वन पुट करना है, प्लस थ्री। अब इसको सोल्व करेंगे, फाइव को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव। अब यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, प्लस वन। अब प्लस वन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर ही आएगा और ये प्लस थ्री हो गया। ठीक है, अब ये हो जाएगा माइनस नाइन प्लस थ्री, ये आ गया माइनस सिक्स। थर्ड है एट एक्स इक्वल टू। अब एक्स का वैल्यू टू होगा तो इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या होगा बताना है। ठीक है, तो इस पोलिनोमियल में अब एक्स की जगह पे हम लोग टू पुट कर देंगे, यहाँ पी टू निकालेंगे। अब फाइव एक्स है तो फाइव मल्टीप्लाई टू हो गया, माइनस फोर एक्स स्क्वायर तो माइनस फोर इंटू टू का स्क्वायर और प्लस थ्री। अब इसको सोल्व करेंगे तो फाइव इंटू टू कितना हो गया टेन। अब यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर होगा और फोर मल्टीप्लाई माइनस फोर तो माइनस सिक्सटीन प्लस थ्री। अब इसको हम लोग सोल्व कर देंगे, यहाँ पे थर्टीन प्लस है और सिक्सटीन माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस थ्री। इस तरह से इस पोलिनोमियल का वैल्यू हम लोग जीरो पे, माइनस वन पे और टू पे फाइंड कर लेंगे।
क्वेश्चन नंबर टू है find P zero, P one and P two for each of the following polynomials. अब इसमें चार क्वेश्चन दिया है, इसमें हम लोग दो क्वेश्चन करेंगे, बाकी दो क्वेश्चन आप लोग खुद से कीजिएगा। फर्स्ट है हमारा P Y, Y square minus Y plus one. अब इस पोलिनोमियल पी वाई का वैल्यू निकालना है जीरो पे, वन पे और टू पे, जैसे हम लोग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किए थे। हम लोग इसका सोल्यूशन देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है P Y is equal to Y square minus Y plus one. अब हम लोग यहाँ पे निकालेंगे पी जीरो। अब इस पोलिनोमियल में जहाँ जहाँ वाई है वहाँ पे जीरो पुट कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो फर्स्ट में वाई स्क्वायर, तो ये हो जाएगा जीरो का स्क्वायर माइनस वाई, तो माइनस जीरो प्लस वन, तो क्या होगा जीरो का स्क्वायर जीरो ही होगा, तो zero minus zero plus one ये कितना आ जाएगा वन। आप लोग डायरेक्ट इसको वन लिख सकते हैं, ठीक है। जीरो माइनस जीरो इसका कोई मतलब नहीं होता है। पी वन, अब क्या हुआ ये वन का square minus one plus one, तो वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो one minus one plus one कितना हो जाएगा ये प्लस वन आएगा। इसी तरह से अगर पी टू निकालिएगा तो टू का square minus two plus one, तो कितना हो गया ये four minus two plus one, इसको सोल्व कर देंगे हम लोग थ्री आ जाएगा। इस तरह से इस पोलिनोमियल का वैल्यू जीरो पे वन पे टू पे हम लोग फाइंड कर लिए। क्वेश्चन नंबर टू था इसका P T equal to plus T plus two T square minus T cube. अब इसका भी वैल्यू निकालना है पी जीरो पे, पी वन पे और पी टू पे। तो यहाँ भी क्या कीजिएगा, जहाँ जहाँ टी है पहले केस में जीरो पुट कीजिएगा, सेकेंड केस में वन पुट कीजिएगा और थर्ड केस में टू पुट कीजिएगा, वैल्यू आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है इसका P x equal x cube. अब यहाँ पे पी जीरो निकालेंगे तो जीरो का क्यू हो जाएगा, जीरो ही आंसर होगा। अगर पी वन निकालेंगे तो वन का क्यू हो जाएगा, वन आंसर हो जाएगा। पी टू निकालेंगे तो टू का क्यू हो जाएगा, एट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसका क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं हम लोग यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है P x equal x minus one and x plus one. अब इसमें भी हमको P zero, P one, P two निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पी जीरो निकालेंगे तो एक्स माइनस वन है तो जीरो माइनस वन हो जाएगा और इंटू एक्स प्लस वन तो जीरो प्लस वन। अब zero minus one minus one ही होगा, जीरो प्लस वन ये प्लस वन ही होगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस वन आ जाएगा। इसी तरह से पी वन निकालेंगे तो एक्स माइनस वन है तो वन माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि एक्स का वैल्यू वन पुट करेंगे। एक्स प्लस वन है तो यहाँ भी वन प्लस वन हो जाएगा। अब वन से वन गया तो जीरो और वन में वन ऐड होकर टू हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे जीरो आ जाएगा। इसी तरह से पी टू निकालेंगे तो टू माइनस वन हो जाएगा इंटू टू प्लस वन हो जाएगा, तो टू माइनस वन वन होता है और टू प्लस वन कितना होगा थ्री होगा। इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे हमारा थ्री आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, verify whether the following are the zeros of the polynomial indicated against them.
अब इसमें वेरीफाई करना है कि जो x का वैल्यू दिया हुआ है इस पोलिनोमियल का जीरो होगा। तो इसमें आठ क्वेश्चन दिया है, सारे क्वेश्चन के जस्ट बगल में वहाँ पे x का वैल्यू दिया हुआ है और शो करना है कि वो वैल्यू इस पोलिनोमियल का जीरो होगा। तो इसमें हम लोग दो क्वेश्चन करेंगे, बाकी क्वेश्चन आप लोग ऐसे ही खुद से कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है p x equal three x plus one और यहाँ पे एक्स का वैल्यू दिया है माइनस वन बाई थ्री। यही शो करना है कि एक्स का वैल्यू जो होगा इस पोलिनोमियल का जीरो होगा। अब इसको कैसे हम सोल्व करेंगे, यहाँ देखते हैं इसका सोल्यूशन। पी एक्स जो दिया उसको लिख देंगे यहाँ पे थ्री एक्स प्लस वन। अब यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या दिया हुआ है माइनस वन बाई थ्री। अब इस पोलिनोमियल का वैल्यू निकालेंगे माइनस वन बाई थ्री पे, देखते हैं क्या आता है। ठीक है, तो यहाँ निकालेंगे हम लोग p minus one by three, ठीक है थ्री एक्स है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस वन बाई थ्री को और यहाँ पे वन को ऐड कर देंगे। थ्री से थ्री हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ आ गया माइनस वन और ये प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा और प्लस वन क्या आ गया जीरो आ गया। अब इस पोलिनोमियल का value minus one by three पे जीरो आ गया, इसलिए minus one by three is a zero of polynomial p x. अगर यहाँ पे वैल्यू जीरो नहीं आता तो ये जीरो नहीं होता। इसी तरह से इसका एक थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिया है p x equal x square minus one और यहाँ एक्स का दो वैल्यू दिया है वन और माइनस वन। यहाँ पे ये वेरीफाई करना है कि ये दोनों वैल्यू इस पोलिनोमियल का जीरोज होगा। तो यहाँ पे इसका सोल्यूशन देखते हैं। पी एक्स है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो पहले हम लोग एट एक्स इक्वल वन पे इसका वैल्यू निकालेंगे पी वन, तो ये है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो ये हो जाएगा वन का square minus one is equal to one minus one zero. इसी तरह से माइनस वन पे इसका वैल्यू निकालेंगे पी माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि एक्स स्क्वायर है तो एक्स का वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे, तो माइनस वन का square plus one minus one zero, one पे भी जीरो आ गया और माइनस वन पे भी इसका वैल्यू जीरो आ गया। तो हम लिखेंगे therefore one and minus one are zeros of the polynomial p x. ठीक है, इस तरह से रिमेनिंग क्वेश्चन आप लोग खुद से सोल्व कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर नंबर। इसमें दिया कि find the zero of the polynomial in each of the following cases. अब यहाँ भी सात क्वेश्चन है जिसके कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ करेंगे, बाकी आप लोग खुद से कीजिएगा। अब यहाँ पे पोलिनोमियल का ज़ीरो निकालना है। ठीक है, फर्स्ट पोलिनोमियल दिया है p x equal x plus five. अब इस पोलिनोमियल का ज़ीरो निकालना है, तो किसी भी पोलिनोमियल का अगर ज़ीरो निकालना हो तो उस पोलिनोमियल का हम लोग ज़ीरो के इक्वल कर देते हैं। जैसे यहाँ पे पी एक्स हमारा दिया हुआ है एक्स प्लस फाइव, तो इस पोलिनोमियल का ज़ीरोज निकालना है तो इस पोलिनोमियल पी एक्स को ज़ीरो के इक्वल कर देंगे, तो जो इसका वैल्यू है ये भी जीरो के इक्वल हो जाएगा। एक्स प्लस फाइव क्या होगा जीरो के इक्वल, तो यहाँ से हमारा एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा माइनस फाइव। ठीक है, तो therefore minus five is a zero of the polynomial p x. तो यही हमारा इस पोलिनोमियल का ज़ीरो हो गया।
अब इसका एक क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, इसमें पी एक्स दिया हुआ है थ्री एक्स, तो इस पोलिनोमियल का वैल्यू जीरो निकालना है, तो इस पोलिनोमियल पी एक्स को जीरो के इक्वल कर देंगे तो जो इसका वैल्यू थ्री एक्स है ये भी जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, zero by three means zero हो जाएगा। तो therefore zero is a zero of polynomial P x. इसी तरह इसका, इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया है P x equal a x, और यहाँ पे दिया है कि ए का वैल्यू जीरो नहीं होगा, और ए का वैल्यू जीरो हो गया तो ये टर्म ही जीरो हो जाएगा, इसलिए ये कंडीशन दे दिया है। तो यहाँ भी पी एक्स को जीरो कर देंगे तो पी एक्स का वैल्यू क्या है ए एक्स, तो ए एक्स भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से भी एक्स का वैल्यू क्या आएगा, एक्स का वैल्यू आ जाएगा जीरो, ठीक है। Therefore zero is a zero of polynomial P x. इस तरह से इसका सेवन नंबर का क्वेश्चन है P x equal c x plus d, और इसमें कंडीशन दिया है कि सी का वैल्यू जीरो नहीं होगा और सी और डी क्या है, ये रियल नंबर है, ठीक है, इसका भी जीरो निकालना है। तो यहाँ भी हम लोग पी एक्स को जीरो कर देंगे तो c x plus d zero हो जाएगा, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस डी बाई सी। तो यहाँ भी हम लोग लिख सकते हैं, लास्ट में एक लाइन लिख लीजिएगा, therefore minus d by c is a zero of polynomial P x. अभी क्वेश्चन नंबर फोर के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसको आप लोग खुद से सोल्व कर लीजिएगा। इस तरह से ये हमारा एक्सरसाइज 2.2 कंप्लीट हुआ। Thank you, have a nice day.